Hello everyone, welcome to the channel that is Crux Course. और ये जो सीरीज़ है वो एक डिमांडेड सीरीज़ है, ठीक है। कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने स्पेशल ऐसे रिक्वेस्ट करी थी कि मैं फार्मूला शीट्स बनाऊं, तो मैंने क्या करा है, सिर्फ फार्मूला शीट ना बना के मैंने प्रीवियस ईयर के जो neet क्वेश्चंस हैं उनको एनालाइज करके शीट बनाई है, ठीक है। और मैं सिंपली बता दूं कि जो ये kinematics का डर है ना, ये kinematics का डर तुम्हें मारेगा, ठीक है। क्वेश्चन बाद में मारेगा, डर पहले मारेगा, ठीक है। जबकि neet के अंदर अगर मैं बात करूँ kinematics में तो एकदम ही बेसिक क्वेश्चन आते हैं और सबको याद होते हैं ये फॉर्मूले, लेकिन सिर्फ इस डर की वजह से कि kinematics तो हार्ड है, हम उनको करते ही नहीं है, ठीक है, पहले ही डर जाते हैं। तो मैं तुम्हें प्रीवियस ईयर का डेटा बताऊंगी कि सिर्फ ये फॉर्मूले, छः फॉर्मूले हैं यहाँ पे, सिर्फ इन्हीं को यूज़ करके आज तक सारे क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। और जो तुम रिलेटिव motion में लगे रहते हो हर वक्त, उसमें से क्वेश्चन आए भी नहीं है रिसेंट ईयर्स में, ठीक है। तो इन फॉर्मूलों को करने की ज़रूरत है और अपने दिमाग में लेके जाना एग्जाम के अंदर कि इन्हीं में से बनेगा क्वेश्चन इस बार भी, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन ज़्यादातर पिछले थर्टी थ्री ईयर्स के मैंने एनालाइज करे हैं, जो मैक्सिमम क्वेश्चन यही है, ठीक है। तो देख लो ज़रा, फर्स्ट सबको पता होता है कि Speed और Velocity जो होते हैं, Speed में आ जाता है Distance पर यूनिट Time और Velocity में आ जाता है Displacement पर यूनिट Time, ठीक है। इसको मैंने इस तरह से लिख दिया Distance को क्योंकि ये स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। अगर यहाँ से Time निकालेंगे, मतलब अगर Time निकालेंगे यहाँ से तो Speed नीचे चल जाएगी और Distance को ऐसे एस लिख रखा है। यहाँ पे अगर Time निकालना हुआ तो यहाँ पे Time इधर चल जाएगा, Velocity नीचे, तो डिस-, यहाँ पे Displacement अपॉन Velocity, ये दोनों वेक्टर लिख रखे हैं। इसके बाद अगर एवरेज की बात करूं, अगर जहां कहीं पे भी एवरेज आएगा ना वहां पे टोटल लेना होता है, ठीक है। तो एवरेज Speed के केस में हमें पता है Speed में Distance लेते हैं, तो यहाँ पे टोटल Distance लेना है और नीचे टोटल Time. अब बात करते हैं एवरेज Velocity की। अब एवरेज आ गया है यानी कि टोटल लेना है यहाँ पे भी, और Velocity के केस में क्या होता है, चेंज किसका होता है, Displacement का, तो total Displacement upon total Time, ठीक है। अब मैं बता दूं तुम्हें कि सिर्फ ये फॉर्मूले दो यूज करके प्रीवियस ईयर में छह क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड पे आ जाते हैं। इसमें आ, हमको पता होता है कि जो Velocity वेक्टर है वो क्या होता है, यहाँ पे Displacement का चेंज होता है Time के साथ। तो अगर इसे हम इस तरह से डिफ्रेंसिएशन में लिखेंगे तो D S by D T लिख देंगे, ठीक है। Acceleration क्या होता है, change in Velocity per unit Time होता है, तो D V by D T लिखते हैं इसको। अगर ये वाला स्पेशल केस बता दूं मैं कि यहाँ पे जो Velocity है ये Time के साथ चेंज हो रही है, तो हम इस फॉर्मूले को पुट कर देंगे Acceleration के लिए। लेकिन कभी-कभी ऐसा दे रखा होता है कि जो ऐसे Acceleration में Velocity होती है वो Time के साथ ना चेंज होके Displacement के साथ चेंज हो रही होती है, एक्स के साथ चेंज हो रही होती है या Distance के साथ चेंज हो रही होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे, इसका एक और फॉर्मूला आता है Acceleration का जो होता है v d v by d x, इसे भी याद रखना है, ठीक है। अब इस वाले फॉर्मूले से, इन तीन फॉर्मूले से जो है सिक्सटीन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया है, सोलह, ठीक है।
और डेटा बोल रहा है, ये मैं नहीं बोल रही हूँ, ठीक है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन, यहाँ पे बता दूँ कि ये इक्वेशन होती है एक v square is equals to U square plus two g h, ठीक है। और ये FreeFall वाले केस में होती है। जब FreeFall किस में होता है, ग्रेविटी की वजह से होता है, तो जी आ जाता है यहाँ पे और एच हाइट आ जाती है। जबकि अगर हम नॉर्मली से बात करें तो जी को बोला जाता है हमारे Acceleration और एस को लिखा जा, एच को लिखा जाता है एस। तो तुमने ये पढ़ा होगा v square is equals to U square plus two A S, वही है ये, लेकिन यहाँ पे जी एच आ रहा है, इसका मतलब ये FreeFall की बात हो रही है, ठीक है। तो इसमें से क्या है ना कि यहाँ पे अप्लाई करने वाला मुद्दा आएगा पूरा का पूरा, ठीक है। तो तुम्हें ये आएंगे इन्हीं छह फॉर्मूले से क्वेश्चन बन के, बस तुम्हें अप्लाई करना आना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि एक केस दे रखा होता है कि रेस्ट से किसी को थ्रो करा जाता है, तो हमें पता होना चाहिए कि वहाँ पे Velocity ज़ीरो होगी, इनिशियल Velocity. तो उस केस में जब ये ज़ीरो होगी तो यहाँ पे v square two g h के बराबर आ जाएगा और v के v is equals to अगर स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट टू जी एच आ जाएगा, ठीक है, इस तरह से। तो इसके बाद एक और ख़ास पॉइंट जो कि है कि एक क्वेश्चन दे रखा होता है कि आ, हाँ, मतलब मैं एक स्टार पॉइंट बता दूं कि मैक्सिमम हाइट पे जाने के बाद Velocity ज़ीरो जाती है। जैसे यहाँ से फेंकी गई है कोई चीज़ तो यहाँ पे मैक्सिमम पे जाने के बाद क्या होता है, उसकी Velocity ज़ीरो हो जाती है, ठीक है, ये बात जानने वाली है। तो यहाँ पे क्या आता है ना, इस वाली इक्वेशन से जनरली वो वाले केसेस आते हैं जब जब मैं मतलब कि इस वाले में से इस, इस वाले फॉर्मूले पे बेस्ड आएंगे। और ये वाला बता दूं कि जब ये बोल रखा हो कि नीचे से वर्टिकली थ्रो करा गया है बॉल को, जैसे यहाँ पे, तो यहाँ पे तो हम प्लस टू जी एच लेते थे, तो यहाँ पे क्या होगा ना कि ग्रेविटी के खिलाफ काम हो रहा होएगा, क्योंकि हम ऊपर फेंक रहे हैं, तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा इस फॉर्मूले के अंदर, v square is equals to U square minus two g h हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब सिर्फ इस वाले डब्बे में जो फॉर्मूले लिखे हुए हैं ना, इसके, इससे हमारे नौ क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। पहले मैंने चेक करा था तो मुझे सात दिखे, फिर उसके बाद मुझे दिखा कि यार न, कि एक और क्वेश्चन है, फिर मुझे एक और दिखा, इसका मतलब इसमें से पूरे नाइन प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए हुए हैं सिर्फ इस डब्बे में से, ठीक है। नेक्स्ट हम आ गए हमारे फिफ्थ फॉर्मूले पे, जो कि है कि सबको पता होती है ये equation S is equals to U T plus half g T square, ठीक है। मैंने बता रखा है जहाँ पे भी जी आएगा वो FreeFall वाला केस है, अगर ये नॉर्मल होता तो यहाँ पे U T plus half A T square आ जाता है ऐसे, ठीक है। तो S is equals to U T plus half g T square है। इस सिर्फ इस फॉर्मूले को यूज करके ना प्रीवियस ईयर में सात क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। और जो ये वाली इक्वेशन होती है हमारी v is equals to U plus A T, ये वाली इक्वेशन भी यूज़ हुई है और ये इंटरमिक्स करके यूज़ हुई है इन वाले क्वेश्चंस के साथ कि हमें ये भी फाइंड करनी होती है, ठीक है। तो ये इस वाली, ये वाली जो इक्वेशन है हमारी, ये तीन से चार क्वेश्चंस में हमारी लगाने को आई है अब तक, ठीक है। इसके बाद लास्ट हमारा Formula है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि है कि nth, nth second के लिए अगर हमें Distance निकालना हो तो nth second के लिए Distance निकालना हो तो हम Formula लगाते हैं u plus a by two two n minus one, ठीक है ना, u plus a by two two n minus one. इस फॉर्मूले को बिल्कुल रट लेना है, अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है ना, क्योंकि डायरेक्ट ही एप्लीकेशन आता है इसका और प्रीवियस ईयर में इससे चार क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है।
तो ज़रा एक बार और बता दूं कि ये पूरे हमारे छः फॉर्मूले हैं और इन्हीं से प्रीवियस ईयर का पूरा एनालिसिस है ये। तो हमारे इन फॉर्मूले में से आए हैं छः क्वेश्चंस, इसमें से आए हैं सोलह क्वेश्चंस, इसमें से आए हैं नौ क्वेश्चंस और इसमें से आए हैं सात, ठीक है। और ये इसका एप्लीकेशन आया है तीन से चार क्वेश्चंस के अंदर, और ये जो ये हमारा एंथ एंथ सेकंड के लिए हमें Distance निकालना है, ये आया हमारा चार क्वेश्चन आए हैं इससे, ठीक है। तो इसे अच्छे से कर लो, बहुत कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है ना। और मन में अपने सोच के जाओ पहले ही कि क्वेश्चन इन्हीं से आएंगे, और पहले ही डर जाएंगे कि हाई फाई फॉर्मूले या फिर मैं अलग कुछ निकाल के बताऊं, उससे कुछ नहीं होएगा, क्योंकि इन्हीं से आए हुए हैं क्वेश्चन। ये मैंने खुद नहीं लिखे हुए हैं, ये प्रीवियस ईयर का डेटा है तैंतीस सालों का, ठीक है। अब हम देखते हैं कि अगर पॉसिबल हुआ ना तो मैं आगे और चैप्टर्स की भी वीडियो बनाऊंगी, ठीक है। अगर आपका सपोर्ट मिलता रहा तो हम आगे भी मेहनत करेंगे, ठीक है, क्योंकि उसी से एक उत्साह बढ़ता है मेरा भी कि मुझे और वीडियोस बनानी चाहिए, क्योंकि अगर मैं वीडियोस बनाऊं भी मेहनत करके, एनालिसिस लाऊं भी और उस पर व्यूज़ ही नहीं आते हैं या फिर उससे किसी का फ़ायदा होता ही नहीं है, तो उससे कोई तुक नहीं बैठता है। इससे अच्छा फिर मैं अपना ही कुछ पढ़ लूँ, ठीक है। तो अगर इस पर सपोर्ट मुझे नज़र आता है तो मैं आगे भी एनालिसिस वीडियो बनाऊँगी। Thank you. एक बार मैं इसको ज़रा अच्छे से दिखा दूँ ताकि आप नोट कर सको इनको, ठीक है। ऐसे स्टॉप करके इनको नोट कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो इनका, ठीक है। Thank you.